नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला और आप देख रहे हैं Digital Advice. समय हो गया है 7:45 और टाइम हो गया है CCC Mock Test का। जी हां, मैंने टाइम थोड़ा चेंज किया है, अब 9 की बजाय रोज ऑनलाइन टेस्ट होगा आपका 7:45 पे। क्लियर है? साथ ही साथ मैं आपको दो तीन चीजें और बता दूं। 3 मॉक टेस्ट हो चुके हैं जिनमें दिसंबर में आने वाले एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की क्या हुई है, बात हुई है। जी हां, तो आप तीनों मॉक टेस्ट देख लेंगे। साथ ही साथ यदि अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा तो आप क्या करेंगे, मैराथन क्लास देख सकते हैं। इन सभी क्लासेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैराथन क्लास में 200 क्वेश्चंस को डिस्कस किया गया है जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप 4 मॉक टेस्ट और एक मैराथन क्लास देख के जाइए, आसानी से पेपर क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे CCC से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, एडमिट कार्ड, सर्टिफिकेट, रिजल्ट, जो भी अपडेट आएगी वो आपको मिलती रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का मॉक टेस्ट और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने लोग जोड़ सकते हैं? A option 1024, B option 256, C option 512, D option 132। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड्स हैं आपके पास, कमेंट या चैट में आंसर बता सकते हैं। जी हाँ, कमेंट या चैट में आंसर क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं। 5 सेकेंड है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है। गुड, तो जी हाँ, आपका टाइम अप हो चुका है। इसका राइट आंसर होगा 256। क्लियर है, क्या होगा? 256 इसका राइट आंसर होगा। व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने मेंबर जोड़ सकते हैं? 256। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, टेलीग्राम ग्रुप में अधिकतम कितने मेंबर हो सकते हैं? A option 1000, B option 10,000, C option 1 lakh, D option 2 lakh. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड्स हैं आपके पास। और ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में आ चुके हैं। साथ ही साथ मैं ये जरूर बोलूंगा, जिनका एग्जाम कल परसों या 2-3 दिन में है, ठीक है, इस वीक में दिसंबर वाले सेशन में, तो वो लोग क्या करें, मैराथन क्लास जरूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपका टाइम अप हो चुका है। जी हां, याद रखिएगा, टेलीग्राम ग्रुप में अधिकतम 2 लाख मेंबर्स को जोड़ा जा सकता है, मतलब 2 लाख मेंबर्स हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, भीम एक पेमेंट ऐप है जिसमें यूपीआई का प्रयोग करके ट्रांजैक्शन किया जा सकता है। A option true, B option false. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड है।
गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है, चैट या कमेंट में आंसर कर सकते हैं। और आपका टाइम अप हो चुका है। जी हाँ, ये होगा ट्रू। बिल्कुल, भीम क्या है? एक पेमेंट ऐप है, ठीक है, जिसमें यूपीआई का प्रयोग करके हम ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, सीवीवी कितने डिजिट का होता है? A option 8, B option 7, C option 4, D option 3। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड है आपके पास, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। कमेंट या चैट में आंसर बता सकते हो। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो जी हाँ, बिल्कुल याद रखिएगा, सीवीवी में 3 डिजिट्स होती हैं, सीवीवी में 3 डिजिट्स होती हैं। और सीवीवी का फुल फॉर्म भी पूछा जा चुका है, कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। Next question number 5, EBT stands for A option electronic benefit transfer, B option easy benefit transfer, C option earn benefit transfer, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड है आपके पास, चैट या कमेंट में आंसर बता सकते हैं। गुड, तो इसका राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉनिक बेनिफिट ट्रांसफर। याद रखिएगा, EBT stands for electronic benefit transfer. Next question number 6, PPI stands for A option prepaid payment instrument, C option postpaid payment instrument, C option primary payment instrument, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड है, कमेंट या चैट में आंसर बता सकते हैं। तो जी हां, इसका राइट आंसर होगा prepaid payment instrument. Prepaid payment instrument क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, उमंग द्वारा निम्नलिखित में कौन सी सुविधा मिलती है? A option EPFO, B option passport सेवा, C option income tax, D option all of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड है आपके पास, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में क्या हो चुके हैं? जी हां, आ चुके हैं। क्लियर है? और आपका टाइम अप हो चुका है। यहां पर होगा all of the above. Umang जो है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सी सर्विसेज को प्रोवाइड करता है। क्लियर है? तो यहां राइट आंसर क्या होगा? All of the above. Next question number 8, UIDAI stands for A option unique identification authority of India, B option universal identification authority of India, C option united identification authority of India, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड्स हैं आपके पास, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। जी हाँ, और आपका टाइम जो है वो अप हो चुका है और राइट आंसर होगा unique identification authority of India पूछा गया है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, पैन को एड्रेस प्रूफ के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड है, चैट या कमेंट में आंसर बता सकते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया भैया जल्दी से लाइक कर दो, थम्स अप कर दो। जितना ज्यादा लाइक करेंगे उतने अच्छे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। क्लियर है? और साथ ही साथ कल के पेपर का ट्रिपल सी एनालिसिस आपको शाम साढ़े सात बजे मिलेगा, ठीक है। शाम साढ़े सात बजे आपको ट्रिपल सी पेपर का एनालिसिस मिल जाएगा जो कल अलग अलग शिफ्ट्स में हुआ होगा। तो जी हां, इसका राइट आंसर होगा, जी हां, ये होगा फॉल्स। पैन कार्ड ध्यान रखना एज आइडेंटिटी प्रूफ यूज होता है, एड्रेस प्रूफ यूज नहीं होता है। PAN card identity proof use होता है, एड्रेस प्रूफ यूज नहीं होता है। आयकर विभाग जारी करता है और फुल फॉर्म होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। और यदि हम पचास हजार से ज्यादा रुपए जमा करने जा रहे हैं बैंक में तो पैन कार्ड की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ जब हम टैक्स भरते हैं या टैक्स रिटर्न का फॉर्म भरते हैं तो वहां पर भी हमें पैन कार्ड की क्या होती है, जरूरत होती है, ठीक है। तो एज आइडेंटिटी यूज होता है, passport use sorry address proof नहीं होता है, ठीक है, आइडेंटिटी प्रूफ होता है। Next question number ten, web page को प्रिंट नहीं कर सकते। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं। गुड गुड, और आपका टाइम अप हो चुका है। जी हां, और ये होगा फॉल्स। बिल्कुल प्रिंट कर सकते हैं, वेब पेज को प्रिंट कर सकते हैं, उन्होंने बोला नहीं कर सकते हैं, इसलिए क्या होगा, फॉल्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, पहला टेक्स्ट ब्राउजर कौन सा था? A option Mosaic, B option Linux, C option Netscape Navigator, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड है आपके पास, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की, कमेंट या चैट में आंसर बता सकते हैं। और आपका जी हाँ, गुड गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है, बढ़िया, गुड। और इसका राइट आंसर होगा बी लाइनेक्स, ठीक है, L Y N X, spelling ध्यान रखना, एल वाई एन एक्स, ठीक है। क्यों? टेक्स्ट ब्राउजर है ये, ठीक है। और जो मोज़ेक हमारा है, ठीक है, पहला वाला ऑप्शन जो है मोज़ेक, वो ग्राफिकल ब्राउजर है। पहला ग्राफिकल ब्राउजर हमारा मोज़ेक है, जबकि पहला टेक्स्ट ब्राउजर लाइनेक्स है, ठीक है। वो अंतर है, Linux L I N U X होता है, वहां पर वो ऑपरेटिंग सिस्टम है, और यहां पर एल वाई एन एक्स है, एल वाई एन एक्स, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम अलग है, उसकी स्पेलिंग एन आई, ठीक है, एल आई होती है, यहां पर एल वाई है और एन एक्स है, ठीक है। तो पहला टेक्स्ट ब्राउजर लाइनेक्स, पहला graphical browser Mosaic. Next question number twelve, एईपीएस में ट्रांजैक्शन के लिए वेरिफिकेशन का माध्यम है। ए ऑप्शन है पिन, बी ऑप्शन है पासपोर्ट, सी ऑप्शन है बायोमेट्रिक, डी ऑप्शन है नन ऑफ द अबव। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकंड है। गुड गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है, बढ़िया। और आपका टाइम जी हां अप हो चुका है। राइट आंसर होगा इसका बायोमेट्रिक, क्लियर है। एईपीएस में ट्रांजैक्शन के लिए वेरिफिकेशन के लिए क्या यूज होता है? बायोमेट्रिक यूज होता है, क्लियर है। और एईपीएस का फुल फॉर्म क्या होगा? आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, ठीक है। और ये भी आपके एग्जाम में क्या हो चुका है, आ चुका है, तो फुल फॉर्म याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एंटीवायरस किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? A option application software, B option system software, C option utility software and D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास। गुड गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है, बढ़िया। और आपका टाइम भी अप हो चुका है। जी हां, इसका राइट आंसर होगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एंटीवायरस कैसा सॉफ्टवेयर है? बिल्कुल एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। Next question number fourteen, equal to average twenty, forty, sixty, eighty, forty, ठीक है, कॉमा लगा के लिखा हुआ है, का रिजल्ट क्या होगा? A option two forty, B option eighty, C option sixty, D option ninety. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड है। गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है। और फंक्शन रिलेटेड भी आपको एक से दो क्वेश्चन वहां मिलेंगे ही मिलेंगे, तो बिल्कुल तैयार रहिएगा। और इसका जो राइट आंसर होगा, जी हां, एट्टी होगा, क्लियर है। क्यों? क्योंकि एवरेज क्या होगा, आप सम कर लीजिए और फिर क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, तो कितने हैं भाई, फोर्टी, सिक्सटी, हंड्रेड और एट्टी, हंड्रेड, टू फोर्टी, ठीक है। और नंबर्स कितने, एक दो तीन चार पांच, टू फोर्टी को एक दो तीन चार पांच, ठीक है, फाइव से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो थोड़ा गड़बड़ हुआ है, यहां पर गड़बड़ हुआ है, ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर इसका नहीं होगा, ठीक है, ये आंसर इसका नहीं होगा। तो बताइए जल्दी से, कमेंट करिए या चैट करिए जल्दी से, राइट आंसर क्या होगा। यहां पर मिस्टेक हुई है ऑप्शन बनाते समय जी। और इसका जो राइट आंसर होगा अड़तालीस होगा, ठीक है, अस्सी लिख गया यहां पर, क्या होगा, अड़तालीस होगा। इसका जो एवरेज आएगा वो क्या आएगा, अड़तालीस आएगा। क्यों? क्योंकि सम आएगा 240, डिवाइड कर देंगे 5 से, तो रिजल्ट हमें क्या मिल जाएगा, अड़तालीस मिल जाएगा, ठीक है, कितना मिलेगा, अड़तालीस, ठीक है। Next question number fifteen, e wallet digital wallet का उदाहरण है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, फाइव सेकेंड है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा।
तो जी हां, आपका टाइम अप हो चुका है और राइट आंसर होगा, जी हां बिल्कुल ट्रू होगा। काफी लोगों का राइट आंसर आ चुका है, good. Next question, question number 16, निम्नलिखित में कौन सा एग्रीगेट फंक्शन नहीं है? A option max, B option min, C option average, D option sum. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड्स हैं। एग्रीगेट फंक्शंस के बारे में मैं आपको तब तक बता दे रहा हूं। एग्रीगेट फंक्शन वह फंक्शन होते हैं जो ग्रुप ऑफ वैल्यूज पे काम करते हैं। एग्रीगेट फंक्शन वह फंक्शन होते हैं जो ग्रुप ऑफ वैल्यूज पर काम करते हैं। तो जी हां, इसमें जो राइट आंसर होगा सम। सम मैथ वाला फंक्शन है। मैक्स, मिन और एवरेज क्या है? एग्रीगेट फंक्शन है। मैक्स, मिन और एवरेज, एवरेज क्या है? एग्रीगेट फंक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, कैलसी में सेल की डिफॉल्ट हाइट कितनी होती है? A option 0.18 inch, B option 0.50 inch, C option 0.60 inch, D option 0.12 inch. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड्स हैं और ये भी आपके एग्जाम में आ चुका है। जी हां, नवंबर एग्जाम में आया था। आपका टाइम अप हो चुका है। राइट आंसर होगा 0.18 इंच। याद रखना हाइट कितनी होती है, 0.18 इंच। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, राइटर में 3 हेडिंग्स होती हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड है। तो जी हां, आपका टाइम अप हो चुका है। राइट आंसर होगा ट्रू, बिल्कुल। Next question number 19, control plus escape use for A option home, B option end, C option start, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड्स हैं। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो भाई, थम्स अप कर दो। जितना ज्यादा लाइक उतने अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे। तो जी हां, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा स्टार्ट। क्लियर है? कंट्रोल प्लस एस्केप क्या होता है? स्टार्ट। कंट्रोल प्लस एस्केप किस लिए यूज होता है? स्टार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में कौन सी मेमोरी चिप तेज है? A option S RAM, B option D RAM, C option memory card, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड्स हैं। गुड गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है, बढ़िया। और आपका टाइम भी अप हो चुका है। जी हां, यहां पर जो सबसे तेज मेमोरी होगी एस रैम, याद रखना। कई बार एस रैम और डी रैम का पूछ लेता है, तो बिल्कुल एस रैम क्या होती है? तेज होती है डी रैम से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, गूगल ड्राइव का प्रयोग कर सकते हैं। A option backup files and folders, B option send large size files, C option open and edit documents, D option all of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड्स हैं।
गुड गुड, और आपका टाइम अप हो चुका है। जी हाँ, यहाँ राइट आंसर होगा all of the above. Google Drive पर हम क्या कर सकते हैं? बैकअप फाइल्स कर सकते हैं, बिल्कुल फाइल और फोल्डर्स को वहां सुरक्षित रख सकते हैं एज अ कॉपी। फिर यदि हमें 25 एमबी से ज्यादा की फाइल भेजनी है तो हम गूगल ड्राइव का यूज करते हैं, बात ध्यान रखना। या 25 एमबी से ज्यादा की फाइल भेजनी है जीमेल के द्वारा, मतलब ईमेल के द्वारा, तो हम क्या करेंगे? गूगल ड्राइव का यूज करेंगे और वहां पर हम फाइल्स को ओपन और एडिट भी कर सकते हैं। Next question number 22, ECS stands for A option electronic clearing system, B option embedded clearing system, C option easy clearing system, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और कल शाम साढ़े सात बजे तैयार रहिएगा, कल शाम साढ़े सात बजे ट्रिपल सी पेपर एनालिसिस आपको मिलेगा। जो अलग अलग शिफ्ट्स में पेपर्स आए होंगे उनके आधार पर कल शाम को आपसे क्वेश्चंस डिस्कस किए जाएंगे साढ़े सात बजे, ठीक है। साथ ही साथ सभी लोग मैराथन क्लास जरूर देख लें और ये फोर जो चारों मॉक टेस्ट हैं ये भी देख लें, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहां पर राइट आंसर जो होगा आपका इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम होगा, ए होगा। ECS stand for electronic clearing system. Next question number 23, header और इमेज, हेडर और फुटर में इमेज लगा सकते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो जल्दी से लाइक कर दो भाई। जी हाँ, क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो। गुड, 5 सेकेंड्स हैं और आपका टाइम अप हो चुका है। जी हाँ, राइट आंसर होगा ट्रू, बिल्कुल आप लगा सकते हैं, ध्यान रखना हेडर फुटर में हम इमेज लगा सकते हैं, फॉर एग्जांपल लोगो, ठीक है, स्मॉल साइज इमेज है तो हम आसानी से लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, ब्राउजर में फुल स्क्रीन की शॉर्टकट की क्या होती है? A option F12, B option F5, C option F2, D option F11। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, कोशिश करिएगा। गुड, बढ़िया है, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जी हां, आपका क्या होगा? F11 होगा। Good. Next question number 25, error 404 क्या दर्शाता है? A option page not found, B option server not found, C option both A and B, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकंड्स हैं, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। और आपका जो टाइम है आप हो चुका है, इसका राइट आंसर होगा both A and B. Clear क्या होगा? Both A and B. Next question, question number 26, MICR code में कितने डिजिट होते हैं? MICR code में कितने डिजिट होते हैं? A option 8, B option 7, C option 3, D option 9। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड्स हैं।
कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। गुड, और आपका टाइम अप हो चुका है। इसका राइट आंसर होगा 9। क्लियर है? एमआईसीआर कोड में कितने डिजिट होते हैं? 9 कोड होते हैं, ठीक है, 9 डिजिट होते हैं, याद रखिएगा, पूछा गया आपके एग्जाम में। Next question number 27, MAC stands for A option media access control, B option many access control, C option minimum access control, D option none of the above. Right answer बताइएगा, 5 सेकेंड्स हैं, बहुत बार ये एग्जाम में आपके पूछा जा चुका है और आपका टाइम अप हो चुका है। राइट आंसर होगा media access control. MAC stands for media access control. Next question number 28, निम्नलिखित में कौन सा सोर्स ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है? A option Ubuntu, B option LibreOffice, C option Windows, D option open system. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, 5 सेकेंड्स हैं। गुड गुड, काफी लोगों का राइट आंसर आ चुका है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ चुका है और आपका टाइम अप हो चुका है। राइट आंसर होगा विंडोज 7। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, एआई की खोज 1956 में कहां पर हुई थी? A option Harvard, B option Cambridge, C option Oxford, D option Dartmouth College. 5 seconds हैं, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। गुड, तो इसका राइट आंसर होगा डार्टमाउथ कॉलेज। ठीक है, ये भी आपके एग्जाम में आ चुका है, ये भी आपके एग्जाम में क्या हो चुका है, आ चुका है, याद रखिएगा। एआई की खोज कहां पर हुई? डार्टमाउथ कॉलेज में। किसने की? 1956 में। और किसने की, ये आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में जवाब मिल जाएगा। Known as the father of AI, A option John McCarthy, B option John Smith, C option John Curtin, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, 5 सेकेंड्स हैं और आपका टाइम अप हो चुका है। बहुत से लोगों ने राइट आंसर दे दिया है, वेरी गुड। तो इसका राइट आंसर होगा जॉन मैकार्थी ने की थी। फादर ऑफ एआई कौन है? जॉन मैकार्थी है, मतलब इन्होंने ही एआई की क्या की थी, खोज की थी। क्लियर है? तो ये थे आज के अभी के क्वेश्चंस। क्लियर है? पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एक घंटे के बाद। क्लियर है? साथ ही साथ मैराथन क्लास और अदर जो आपका मॉक टेस्ट है वो देखना मत भूलिएगा। और आपका पेपर कैसा रहा, क्वेश्चंस कैसे आए थे, क्लियर है, तो ये आप जरूर व्हाट्सएप करिएगा, जिससे और भी स्टूडेंट्स की क्या हो सके, हेल्प हो सके। तो प्लीज व्हाट्सएप जरूर करिएगा सभी लोग। क्लियर है? और प्रिपरेशन रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तब भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। और एग्जाम रिलेटेड कैसे एग्जाम दें तो इसका वीडियो भी आपको क्या हो जाएगा, अभी मिल जाएगा रात में। ठीक है, तो मिलते हैं कल शाम 7:30 बजे ट्रिपल सी पेपर एनालिसिस के लिए। सभी को बेस्ट ऑफ लक। जिनका पेपर है पेपर अच्छे से करिएगा, घबराइएगा नहीं। ठीक है, मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप अच्छे से पेपर करिए, करके आइएगा। तो मिलते हैं कल। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Good bye.